अमिता बच्चन इन दिनों कौन बनेगा करूडपती के पंदरवे सीजन को होस्ट कर रहे हैं शो के दोरान बिग भी अक्सर कोई ना कोई दिल्चस्प किसा बताते रहे हैं मही अब हाली में अमिता अपने शो में अपने दिवंगत पिता और महान कवी हरिवाइश राय बच्चन का जिक्र किया दरसल शो के सोलवे एपिसोड में पठान कोट में रहने वाली अपुर्वा मलोतरा हाट सीट पर बेठी थी इस औरान उनके पास तीन हजार रुप्यों के लिए एक सवाल आया सवाल था कौन से धर्म गरंद में भगवान और युद्धा के बीच समवाद दिखाया गया है सवाल का सही जवाब था भगवत गीता कंटेस्टेर के जवाब देने के बाद अमिताब ने अपने पिता का जिक्र किया उन्होंने कहा मैं आपको बता दू कि मेरे बाबू जी ने भगवत गीता का अनुवाद किया है उन्होंने इस धर्म ग्रंद को अवधी में लिखा है जिसमें तूलसिदाज जी ने रामचरित मानस लिखी थी अमिताब ने आगे कहा भगवत गीता को संस्क्रत में लिखा गया है ऐसे में इसे आम लोगों के लिए पड़पाना मुश्किल था तो मेरे पिताजी ने सोचा कि क्यों ना इस धर्म ग्रंद का आसान भाषा में अनुवात किया जाए उस किताब को जन गीता कहा जाता है अगर आपको कभी भी फुरसक मिल तो इसे जरूर पढ़िएगा अमीदा बचल ने मंगलवार को एक थ्रोबेक तस्विर शेर की है शेर की की तस्विर में एक्टर एक छोटे बच्चे के साथ नजर आ रहे है ये बच्चा कोई नहीं बलकि जूनियर बच्चन है इसी के साथ मनने रहएं जिए इसमदू इसदा के साथ धने वाध